हेलो दोस्तों, मैं सविता GREEN GARDEN GUJARAT से। आज मैं आपके साथ में कुछ ऐसे sepllings शेयर करूंगी जिनको मैंने परचेस नहीं किया है। मैं किसी नर्सरी से ख़रीद कर नहीं लाई हूँ, किसी जो है कहीं से भी नहीं लाई हूँ, सीड्स से अपने आप ही जर्मिनेट हुए हैं मेरे गार्डन में। अभी तक मैंने जो भी दिखाया है वो सब मेरे गार्डन से ही अपने आप से ही उगे हुए विंटर के प्लांट्स हैं। और ये जो आज दिखा रही हूँ ये भी जो है विंटर के ही प्लांट्स रहेंगे। उसके पहले आप देख सकते हैं ये मेरा चंपा का प्लांट है, प्लूमेरिया का, वाइट कलर का। यहाँ जो है लिली, ब्लैक लिली, बहुत ही खूबसूरत इसकी लीव्स होती हैं, चॉकलेटी कलर की, और बहुत अच्छे से हवा चल रही है, थोड़ी-थोड़ी बारिश भी गिर रही है। तो आज मैं आपके साथ में सैपलिंग शेयर करूंगी जिनके लिए मैंने एक रुपये भी परचेस सेल मतलब दिया नहीं है, एक रुपये में भी परचेस नहीं की है। और ऐसी फ्री की सैपलिंग आप भी अपने गार्डन में जो है ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये मुर्गा फूल सिलोसिया, ये मुर्गा फूल जो है मेरा ड्वार्फ वैरायटी का है और इसके मैंने बहुत सारे जो है फ्लावर जो है शेयर किए हैं अपने वीडियो में। इसकी जो है sepllings मेरे रोज़ के प्लांट में बहुत ज़्यादा जर्मिनेट होती हैं। मैं जितना ही हटाती हूँ उतने ही अपने आप से जर्मिनेट हो जाती हैं। इसका कारण मैं बताती हूँ, क्योंकि ये जब फ्लावर जो है प्लांट जो है ख़त्म हो जाते हैं, डेड होने लगते हैं, तो इनको जो है मैं निकाल कर जड़ से उखाड़ कर और जो है कंपोस्टिंग कर लेती हूँ इनकी। तो वो कंपोस्ट जब हमारी रेडी हो जाती है, कंपोस्ट मैं किस तरीके से करती हूँ वो भी आपके साथ मैं शेयर करूँगी। जैसे कंपोस्ट रेडी हो जाती है, नेक्स्ट ईयर जो है या नेक्स्ट सीज़न में अपने आप ही ये जर्मिनेट हो जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने इतने सारे प्लांट जो है निकाल लिए हैं और जो जितने भी प्लांट निकाले हैं वो सब मेरे रोज़ प्लांट में से ही निकाले गए हैं। आप देख सकते हैं रोज़ के प्लांट में बहुत सारी sepllings इनकी जर्मिनेट होती रहती हैं, कुछ छोटी रहती हैं कुछ बड़ी रहती हैं, लेकिन आज जो है मैं ऑलमोस्ट सबको निकाल लूँगी। वैसे तो पॉली बैग की कमी हो जाती है क्योंकि पॉली बैग उतने उपलब्ध नहीं होते हैं मेरे पास में। और ये जो ब्लैक कलर की जो कीड़े जैसे दिखाई दे रहे हैं ये बारिश में मेरे गार्डन में पॉट्स में बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। इनका कुछ इलाज हो तो आप ज़रूर मेरे साथ में शेयर करना। और सैपलिंग जो है बहुत ही हेल्दी सी सैपलिंग है। sepllings लगानी हो तो इतनी बड़ी ही sepllings लगानी चाहिए, इससे बहुत ज़्यादा बड़ी सैपलिंग नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि वो सैपलिंग जो है हमारे जब हम रिपोर्ट करते हैं तो प्लांट जो है अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। छोटे प्लांट रहते हैं तो बहुत अच्छे से सर्वाइव कर जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बारह से पंद्रह sepllings मैंने निकाल ली हैं। अगर आप इनकी प्राइस नर्सरी में पूछेंगे तो एक सैपलिंग आपको दस से पंद्रह रुपये में ज़रूर मिलेगी। तो समझ लीजिए फ्रेंड्स मैंने कितने रुपए की सैपलिंग जो है सेव कर ली हैं। नेक्स्ट sepllings जो हैं वो है बिंका। बिंका में अभी कलर तो पता नहीं है कि किस कलर की हैं, लेकिन इस टाइम देखकर मुझे ऐसा लगा कि जैसे कि वाइट कलर के बिंका की sepllings जर, जर्मिनेट हुई हैं। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा वेस्ट मटेरियल का जो है एक टूटा हुआ टब है, इसी में जो है मैं जितना भी झाड़ू लगाती हूँ, टेरिस का जो क्लीनिंग करती हूँ, वो सब मैं इसी में डाल देती हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें बिंका बहुत अच्छे से जर्मिनेट हुए हैं और ये शायद से वाइट कलर के ही बिंका हैं। तो वाइट भी रहेंगे तब भी चलेंगे फ्रेंड्स, इनको मैं सबको निकाल लूँगी इसी तरीके से। और कल जो है मैंने शाम को ये एक पी, ये पीवीसी का पाइप था जो कंस्ट्रक्शन में बच गया था, उससे जो है मैंने नीचे रख कर एक और उसको लगा दिया है। तो इस तरीके से अच्छी हेल्दी सी sepllings हैं। और आप अगर नर्सरी में, वैसे तो जल्दी मिलती नहीं है नर्सरी में, अगर लेने जाएंगे तो इतनी ही बड़ी बड़ी सैपलिंग आपको पंद्रह से बीस रुपए में मिलती हैं। हर प्लांट की सैपलिंग के जो है प्राइस अलग अलग रहते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने बारह तेरह sepllings जो है निकाल ली हैं। तो अगर इनमें से दस भी sepllings मेरी रेडी हो गई तो दस पॉट मेरे रेडी होंगे। नेक्स्ट जो है गिलार्डिया। गिलार्डिया गर्मी में तो हमारे गार्डन में बाहर लाते ही हैं, लेकिन विंटर में भी कुछ थोड़ी थोड़ी ब्लूमिंग करते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे गिलार्डिया मेरे डायंथस के प्लांट में घर बना लिए हैं। तो इनको मुझे हटाना बहुत ज़रूरी है। और इनमें कुछ वाइट कलर के डॉट जैसे भी हो गए हैं, कुछ रोग जैसा लग रहा है, तो इनको हटा दूँ, नहीं तो मेरे डायंथस का प्लांट भी जो है ख़राब हो जाएगा। तो इनको मैं निकाल लेती हूँ। ये दो प्लांट मैंने निकाल लिए जो उसमें जर्मिनेट हुए थे। और भी बहुत सारे पॉट हैं जिनमें गिलार्डिया जर्मिनेट हुए हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं एक ही पॉट में बहुत सारे प्लांट जो है जर्मिनेट हो गए हैं। और एक हाथ से निकालने की वजह से जो है मेरे कई सारी सैपलिंग जो है रूट नीचे ही रह गई और उसकी लीव्स जो है मेरे हाथों में आ गई थी। तो बाद में जो है मैंने खुरपी की मदद से इनको निकाला है और काफ़ी अच्छे से आराम से निकल आती हैं खुरपी की मदद से। तो आप भी खुरपी से ही निकालें जब भी कोई sepllings वगैरह निकालें। तो इतने जो है सैपलिंग मैंने निकाल लिए हैं और ये भी पंद्रह बीस से कम नहीं है। तो इतने ही सैपलिंग अगर हम अपने गार्डन में लगाते हैं तो गार्डन हमारा फूलों से भर जाता है। और लेने जाएंगे तो आपको सौ से दो सौ रुपये ज़रूर खर्च करने पड़ेंगे। अगर दस प्लांट आप लेते हैं दस दस रुपये के, तब भी आपके हंड्रेड रुपीज़ हो जाते हैं। नेक्स्ट जो है वो है गोम्फ्रेना। गोम्फ्रेना पूरे साल ही ब्लूम होते हैं, बहुत ही हार्डी प्लांट होते हैं और बहुत अच्छे से ब्लूम करते हैं, बहुत ही आसानी से। लो मेंटेनेंस प्लांट है, कोई इनका फर्टिलाइज़र का झंझट नहीं है, कोई प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होती है, इनमें कोई माइट वगैरह भी नहीं लगते हैं। तो इनको देखिए आप कितने अच्छे से ये मेरे गुलदाउदी के प्लांट में अपने आप ही अच्छे हेल्दी हेल्दी सी सैपलिंग जर्मिनेट हुई हैं। तो इनको भी मैं निकाल लूँगी। तो अब जो है मेरे पास में सैपलिंग तो बहुत ज़्यादा हो गई हैं, लेकिन पॉली बैग की कमी होने की वजह से मैं अब और ज़्यादा sepllings नहीं निकालूंगी, बस यही गोम्फ्रेना की ही सैपलिंग निकालूंगी, जिससे कि अगर एक पॉली बैग में दो प्लांट भी लगा देती हूँ तब भी सेट हो जाएंगे। तो इस तरीके से हम हमारे गार्डन में जितने भी sepllings वगैरह हुए जर्मिनेट होते हैं उनको हम पहले लगा लेंगे। उसके बाद में फिर मैं देखूंगी कि मुझे विंटर के कौन से प्लांट जो है परचेज़ करने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मैंने इतनी सैपलिंग जो है अपने गार्डन से फ्री ऑफ कॉस्ट निकाली हैं। तो इसी तरीके से आप भी गार्डनिंग कर सकते हैं, बिल्कुल भी फ्री की गार्डनिंग। एक बार पैसा लगाइए और बार बार जो है प्लांट फ्री में अपने गार्डन से ही बनाइए। इस तरीके से आप भी गार्डनिंग कर सकते हैं और बहुत सारे प्लांट अपने गार्डन में बना सकते हैं और रंग बिरंगे फूलों से गार्डन को सजा सकते हैं। तो ऐसे ही मैंने अभी तक जो गार्डनिंग की है, कल भी मैंने जो अपना गार्डन का जो कटिंग अपडेट शेयर किया था उसमें भी मैंने इसी तरीके से तीन चार महीने से मेरी मेहनत चल रही है। तो आप भी फ्रेंड्स बनाइए और खूब सुंदर से अपने गार्डन को सजाइए। तो आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़ बेल आइकन के साथ। फिर मिलती हूँ किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।